दोस्तों, हाल ही में गैंगस्टर विकास दुबे का एनकाउंटर हुआ था। वैसे तो आपने इसके बारे में बहुत कुछ सुना होगा, लेकिन मैं आपको उसकी कहानी विस्तार में बताऊंगा। इसका जन्म उन्नीस में यूपी के बिकारू में हुआ था। इसने पहला क्राइम सत्रह साल की उम्र में गांव में हुई आपसी लड़ाई में किया था। फिर इसने अपने ही गांव के प्रिंसिपल की हत्या की थी। विकास की कहानी शुरू होती है नब्बे के दशक से। कहा जाता है कि ये सनी देओल का बहुत ही बड़ा फ़ैन था। इसने सनी देओल की अर्जुन पंडित मूवी से इंस्पायर होकर अपना नाम विकास पंडित रखा था। यह विकास पंडित के नाम से काफ़ी मशहूर रहा था। इस पर साठ मुकदमे भी दर्ज हैं। इसने 2001 में बीजेपी मंत्री संतोष शुक्ला की थाने में घुसकर हत्या की थी। इस केस के बाद ये काफ़ी मशहूर हुआ था। थाने में ये कांड होने के बाद जब ये बात मीडिया तक पहुंची, इसके ऊपर कोर्ट में केस हुआ, तो वहाँ पर कोई भी पुलिस वाला विकास के खिलाफ गवाही देने को तैयार नहीं था। आप इससे सोच सकते हैं कि विकास का कितना खौफ रहा होगा। इसने सबसे ज़्यादा अपराध बीएसपी सुप्रीमो मायावती के शासनकाल में किए। इसका काम ये था, ये गरीबों से प्रॉपर्टी छीनता या ख़रीदता या कब्जाता और फिर उन्होंने अमीर लोगों को या अमीर इंडस्ट्रियों को बेच देता। जब आ, इसके क्राइम के बाद पुलिस इसे गिरफ्तार करने इसके गांव पहुंची थी, तो उसे पहले से ही पता था कि पुलिस मेरे को गिरफ्तार करने मेरे गांव आ रही है, तो इसने सेंध लगाकर पुलिस वालों पर हमला किया, जिसमें डीएसपी सहित आठ पुलिस वाले वीरगति को प्राप्त हुए। उसके बाद ये हत्याकांड कर फरार हो गया, लेकिन उसके कुछ दिनों बाद ही इसे एमपी के उज्जैन के महाकाल मंदिर से गिरफ्तार किया गया। कहा जाता है कि ये हर साल सावन के महीने में उज्जैन जाकर भगवान महाकाल के दर्शन करने जाता है। जब इसे यूपी एसटीएफ टीम उज्जैन से लेकर कानपुर आ रही थी, तभी इसने भागने की कोशिश की। इसने पुलिस पर फायरिंग की और जवाबी कार्रवाई में ये मारा गया। दोस्तों, आप इसके एनकाउंटर के बारे में क्या सोचते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आपकी इस केस को लेके क्या राय है विकास दुबे के बारे में, ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.